सो गैस मैं आपको सबसे पहले करेंसी दिखा देतों कैनेडियन करेंसी कौन कैसी होती है सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि फाइव कैनेडियन डॉलर कैसा होता है फाइव कैनेडियन डॉलर ऐसा होता है ध्यान से देखिए यह फाइव कैनेडियन डॉलर होता है तो प्लमनी होगा ठीक है यह फाइफ कैनेडियन डॉलर से और यह मैंने बाइब किया था फिफ्टी फॉर पॉइंट सिक्स्टी रुपीज पर डॉलर तो फिर इसका प्राइज आप खुद मल्टिप्लाई करके देख लीजेगा फिफ्टी फॉर पंट सेक्स्टीन तू फिफ्ट यहां से चेक हो जाएगी यहां पर उनकी फोटो बनी होती है सेम से फोटो होती है ठीक है यह तैन कनेडियन के बाद मैं आपको दिखा तो ट्वंटी कनेडियन डॉलर से आपको पता ही विक्टोरिया की फोटो बनी होती है ट्वंटी कनेडियन डॉलर से इसका ग्रीन कलर है और आप यहां पर मॉन्यूमेंट बना हुआ पीछे हर एक के पीछे कुछ ना कुछ बना ही होगा और यह मुझे थोड़े से बता नहीं कैसे लग रहे हैं बट सही है ट्वेंटी एक इन डॉलर ऐसे दिखते हैं आप ध्यान से देखें ट्वेंटी कनेडियन डॉलर प्लास्ट के नोट से तो कोई प्रॉब्लम तो आएगी नहीं बाइचांस फट भी नहीं है यह चलते बहुत ज्यादा है नोट हमारे इंडिया में जो कागज वाले नोट से वह ज्यादा चलते नहीं है और फट फुट जाते हैं इधर उधर होने के कारण ठीक है ट्वेंटी कनेडियन डॉलर्स के बाद मैं आपको दिखाता हूं । यहां पे यहां पर देखिए इपम सकते हो ठीक है यह हैं फिफ्य ti canadian डोडर सरस्टा और इसका कललर्ट जैसे हमारे 2,000 का नोट नहीं होता है, 2,000 रुबीस वाले नोट, वैसे इसका कलर दिख रहा है, और ये प्लास्टिक के होते है, और रेडी मैं बता चुका हूँ, 50 Canadian डॉलड, प्लास्टिक के नोट से होते हैं, फिर हमारा आता है, नेक्स्ट डॉलर्स, 100 Canadian Dollars, 100 Canadian Dollars ऐसे होते हैं ठीक है, इनोवेशन, मेडिकल, मेडिकल एनिवेशन, इन्सुलीन, इन्होंने कुछ अपना वो property टाइप लिया है, ठीक है, ये है 100 Canadian Dollars, ठीक है, 100 Canadian Dollars ऐसे होते हैं, ओके, तो आप देख सकते हो, 100 Canadian Dollars, ये, आपको मैं आप सारे दिखाता हू, सबसे पहले हम दिखाएंगे आपको फाइव कैनेजन डालर्स फिर यह है ट्थन कंइडियन डॉलर्स ठीक pillow फिर यह है ट्वांटि कैन डॉलर्स ठीक है फिर सीन तरी ऐंट लीस्ट अद्रिक डिफेर्ट different colors होते हैं देखिये फाइव टू और इसमें एक चीज़ गॉल इस अपने वाली और हर एक कलर में मतलब डिफ्रेंट डिफ्रेंट प्रेजिडेंट्स और उनकी फोटो लगी हुए है तो आपको कहां से लेना है आपको पते ही है यह dollar साब buy कर सकते हो ठीक है जो exchange rates Thomas and Cook हो गया western union से अब buy कर सकते हो तो मुझे buy करने के लिए जो document लगे थे वो documents थे सबसे पहले offer letter थी offer letter के बाद जो हुआ वो था passport की photocopy visa की photocopy ठीक है और मैंने अगर 50,000 के convert कराने तो फिर आपको 50,000 cash देना पड़ेगा अगर 50,000 से अबब convert कराने तो आपको 1,000,000 मतलब check देना पड़ेगा 1,000,000 का करना जरूर आप Thomas and Cook के साथ ठीक है Thomas and Cook के साथ तो फिर इसके साथ आप card भी ले सकते हो मैंने उसकी video separate बनाई है वो जो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी card की जो मैंने यूज लिया है वो multi currency card है ठीक है उसमें क्या होता है कि अगर आप withdraw करोगे ATM machine से ATM machine से withdraw करोगे तो आपके 2-3 dollars कट जाते हैं लेकिन अगर आप कहीं swipe करते हो या online net backing करते हो तो बहुत easy हो जाता है कोई पैसे नहीं कटता और आप इंडिया से पैसे मंगा भी सकते हो अपने account में अराम से डाल सकते हो तो बहुत ही easy है और बहुत easy method है ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को subscribe करेगा मैं आपके लिए यह सारी वीडियो बनाता ही रहूंगा ठीक है थैंक यू आपको तो चैनल को सुछ अगर्णा एं बडबाए थैक केर